सलाम अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। बेटा, जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, आज हम English के chapter नंबर फोर्टीन के वर्ड मीनिंग और क्वेश्चन आंसर्स करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले तो आप अपनी कॉपीज़ ओपन कर लीजिए। आपको अपनी आपको अपनी कॉपीज़ ओपन करके ऊपर chapter का नाम डालना है, chapter number fourteen, tit for tat. उसके बाद आप एक साइड लिखेंगे वर्ड और दूसरी साइड लिखेंगे मीनिंग और उसके बाद स्टार्ट करेंगे। काम आपको बहुत ही अच्छी हैंड राइटिंग में करना है, neat and clean hand writing में, और स्पेलिंग का खास ख्याल रखना है। जब आप मीनिंग्स लिखेंगे तो आपको मात्राओं का भी ध्यान रखना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट है फेयर मीन्स। इसका मीनिंग होता है, मतलब होता है सच्चाई। सेकंड है पैक सैडल। पैक सैडल कहते हैं लकड़ी की काठी को। थर्ड है ब्रोकन नो लॉ। इसका मतलब है नियम ना तोड़ना, यानी कि कोई भी कानून ना तोड़ना। फोर्थ है कैलफ। कैलफ कहते हैं खलीफा को, यानी सरदार को। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका आंसर the following question. अब हम क्वेश्चन आंसर्स करेंगे, जिसमें क्वेश्चन नंबर वन है who was Hussain. Hussain कौन था? Answer Hussain was a barber. Hussain एक नाई था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है question number two, describe an incident which shows greediness of Hussain. इस क्वेश्चन में आपको ऐसे इंसिडेंट डिस्क्राइब करना है जिससे ये पता लगे, ये शो हो कि हुसैन लालची था या हुसैन के लालच के बारे में पता लगे। तो आंसर है Hussain made a deal of the whole wood put on donkey's back very cunningly due to bargain. Hussain ने एक सौदा किया बहुत ही चतुराई के साथ कि जो भी लकड़ी डंकी के बैक पर है वो सारी वुड कटर को उसको देनी पड़ेंगी। हालांकि उसने कोई लॉ नहीं तोड़ा था, कोई भी कानून नहीं तोड़ा था, कोई भी नियम नहीं तोड़ा था, लेकिन लेकिन इस लेकिन इस सौदे से हुसैन की ग्रीडीनेस का पता चलता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number three, why had the wood cutter to give away his pack saddle. कि वुड कटर ने पैक सैडल क्यों दे दिया हुसैन को? आंसर है because wood cutter needed the money badly. क्योंकि वुड कटर को पैसों की सख्त ज़रूरत थी, इसलिए उसने काठी भी हुसैन हुसैन को दे दी। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number four, who helped the wood cutter and how.
कौन था जिसने वुड कटर की हेल्प करी और उसने वुड कटर की हेल्प कैसे करी, ये बताना है इस क्वेश्चन में। तो इसका आंसर है the caliph. Caliph था जिसने वुड कटर की हेल्प करी। कैलफ कहते हैं सरदार को, खलीफा को। तो the caliph help the wood cutter to teach the barber a lesson. Caliph ने मदद करी वुड कटर की बार्बर को सबक सिखाने के लिए कि उसको कैसे सबक सिखाया जाए। नेक्स्ट है question number five, why was Hussain not willing to shave the donkey? Hussain क्यों तैयार नहीं था डंकी को शेव करने के लिए? तो इसका आंसर है because wood cutter made a bargain cunningly and Hussain agreed. क्योंकि वुड कटर ने एक सौदा किया और हुसैन ने उसको स्वीकार कर लिया, और जब बाद में उसको अपने सौदे के बारे में पता लगा कि उसने किस चीज़ का सौदा किया, तो फिर वो उससे इनकार करने लगा, उससे भागने लगा, कहने लगा कि मैं नहीं करूँगा डंकी को शेव। और लेकिन ये सब कुछ कैलफ ने और वुडकटर ने किस लिए किया था? हुसैन को सबक सिखाने के लिए। तो इसी के साथ आपका chapter नंबर 14 कंप्लीट होता है। आपके वर्ड मीनिंग हो चुके हैं, क्वेश्चन आंसर्स हो चुके हैं, बुक वर्क आपका कंप्लीट हो चुका है। आपको क्वेश्चन आंसर्स अपनी कॉपी में बहुत ही neat and clean hand writing में करने हैं, स्पेलिंग का खास ख्याल रखना है। चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।